शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के न्यूज़पेपर की हम भूगोल वाले हिस्से में मैप के साथ। मैप के अंतर्गत आज हम देखेंगे टर्की को। टर्की के साथ साथ में उस जगह को देखेंगे जो कि भूकंप का मेन फोकस केंद्र रहा है, ठीक है, जिसको हम एपी सेंटर बोलते हैं। तो टर्की की एक जगह खास न्यूज़ में रही है, इसलिए ये जो स्थान है आने वाले टाइम में मैप के अंतर्गत पूछा जा सकता है, चाहे वो सही जोड़ी के रूप में हो, चाहे फिर टर्की का मैप हो। दो बातें यहाँ पर हमसे पूछी जा सकती हैं, इसलिए दोनों ही यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले तो हम देखेंगे टर्की को, टर्की की लोकेशन कहाँ पर पड़ती है, ठीक है। तो ये वाला जो हिस्सा है हमें दिखाई दे रहा है, ये एशिया का एकदम पश्चिमी वाला हिस्सा है, ठीक है, पश्चिमी वाला हिस्सा और नॉर्थ वाले हिस्से की तरफ हम बात कर रहे हैं। टर्की कौन कौन से देशों के साथ में अपनी सीमाएं शेयर करता है? यदि हम नॉर्थ में जाते हैं तो ब्लैक सी के अंतर्गत बहुत बड़ी बाउंड्री ये साझा करता था, ठीक है, ब्लैक सी। और देखिए ब्लैक सी और एजियन सी, ब्लैक सी और एजियन सी में यदि आपको एंटर करना है तो एजियन सी से होते हुए आप सबसे पहले कहाँ जाएंगे? डार्डेनल्स स्ट्रेट, डार्डेनल्स जलसंधि जाएंगे। फिर बीच में पड़ेगा सी ऑफ मरमरा, ठीक है, मरमरा सागर पड़ेगा। फिर मरमरा सागर से आप एक और जलसंधि को पार करेंगे, बोस्पोरस स्ट्रेट, तब जाकर के आप ब्लैक सागर जा सकते हैं, या फिर ब्लैक सागर से इधर उधर यदि आपको जाना है तो। तो जो जलसंधि होती है कभी भी ना दो सागरों को जोड़ने का काम करती है, जैसे कि ब्लैक सागर और मरमरा सागर को जोड़ने का काम कौन करती है? बोस्पोरस स्ट्रेट करती है। वहीं सी ऑफ मरमरा और एजियन सागर को जोड़ने का काम कौन करती है? डार्डेनल्स स्ट्रेट। और ये जो जलसंधि होती है दो स्थल के भागों को अलग करने का भी काम करती है। तो इसके नॉर्थ में है ब्लैक सागर। फिर नॉर्थ से हम पश्चिम की तरफ में जाते हैं तो ये बुल्गारिया के साथ में बाउंड्री शेयर करता, मतलब यहाँ से यूरोप चालू हो गया है, उसके नीचे में फिर ग्रीस पड़ जाता है, ग्रीस के साथ अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। फिर ये पूरा हिस्सा एजियन सागर हो गया, एजियन सागर के साथ में लगा हुआ है ये हिस्सा, ठीक है। और वहीं समुद्री सीमा की बात करें तो साइप्रस के साथ में नीचे साउथ की तरफ ये अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। अब आ जाते हैं हम नॉर्थ वाले हिस्से की तरफ और पूर्व वाले हिस्से की तरफ। सबसे नीचे लास्ट वाले हिस्से में हम देख रहे हैं लेबनान के साथ में अपनी बाउंड्री को ये शेयर कर रहा है। और लेबनान वाले हिस्से में ही ये जो ग्रीन कलर का आप हाईलैंड वाला एरिया देख रहे हैं, पहाड़ी एरिया देख रही हैं, उसी के किनारे में गाजियांटेप स्थित है, लोकेटेड है। और ये जगह फेमस है, चर्चा में रही है क्या, किस चीज़ के कारण? भूकंप के प्रभाव क्षेत्र के कारण, एपी सेंटर के कारण।
अब इसके बाद हम जब आगे बढ़ते हैं तो ये लेबनान हो गया और ये एरिया हो गया ईरान का, ठीक है, फिर आर्मेनिया है, फिर जॉर्जिया है। तो इन सब के साथ में ये बाउंड्री शेयर करता है। यहाँ से उतना ज़्यादा क्लियर नहीं हो पा रहा किस किस के साथ में बाउंड्री को शेयर कर रहा है। ये वाला जो पॉलिटिकल मैप आप देख रहे हैं, यहाँ से सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं किनके किनके साथ में तुर्की अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। जैसे कि नीचे की तरफ हम जब जाते हैं साउथ वाले हिस्से की तरफ और पूर्व की तरफ बढ़ेंगे तो सीरिया, इराक, ईरान, ठीक है, इसके अलावा आर्मेनिया और जॉर्जिया के साथ में अपनी बाउंड्री को शेयर करता है। ऊपर पड़ जाता है काला सागर। तो जिस जगह में भूकंप का केंद्र रहा है, देखिए गाजियांटेप, ये one of the modern provinces माना जाता है साउथ ईस्टर्न एनाटोलियन रीजन का। मतलब हम पार्टिकुलरली बात कर रहे हैं टर्की की। ये one of the oldest Hittite region origin माना जाता है, ठीक है। Being the centre of pistachio pistachio nut cultivation in Turkey. यहाँ पर हम देखते हैं पिस पिस्ता जो होता है ना उसका कल्टीवेशन होता है। इसके साथ साथ में यहाँ पर ऑलिव की ग्रोव्स भी हमको देखने को मिलते हैं। साथ में ही विनेयार्ड मतलब अंगूर के बागों के लिए ये फेमस है। तो जो ऑलिव होता है, ऑलिव के ग्रूव्स के लिए भी ये जाना जाता है। और गाजियांटेप जो है one of the important industrial centre माना जाता है टर्की का। The city the old city known as Antep is located बारह kilometre to the north of present city. ठीक है, अभी जो वर्तमान में है यहाँ से जब बारह किलोमीटर में आप जाते हैं नॉर्थ की तरफ, वहाँ पर पुराना शहर स्थित है। On the upper slope of Nizip hill. और हम देखे थे कि ये जो शहर है ना पहाड़ी एरिया के किनारे पे बसा हुआ है। यहाँ पर जो ऑलिव ग्रूव्स है, मतलब जो जैतून होते हैं, जैतून का तेल, जैतून की खेती, उसके लिए ये फेमस है। टर्की के लोकेशन को लेकर के यदि हम वर्ल्ड वाइड बात करें तो देखिए इसकी जो कैपिटल है ना अंकारा, ये कैपिटल सिटी ऑफ टर्की मानी जाती है। ये पड़ती है कंट्री के लगभग सेंट्रल पार्ट में और वहाँ पर पड़ता है एनाटोलियन पेनिसुला। और ये कंट्री का जो सेकंड लार्जेस्ट सिटी माना जाता है, सेंट्रल पार्ट कहाँ पर पड़ता है, एनाटोलिया पेनिसुला में। ये उसको पूरा का पूरा यदि आप देखते हैं तो पूरे विश्व में इसकी लोकेशन कहाँ है तो देखते हैं। देखिए ये एशिया वाला हिस्सा हिस्सा हो गया और ये जो डार्क कलर्स यहाँ पर दर्शाया गया है ये टर्की है। तो जो टर्की है वो ट्रांस कॉन्टिनेंटल यूरेशियन कंट्री माना जाता है, ठीक है। मतलब कुछ हिस्सा इसका you, Europe में आता है और कुछ हिस्सा इसका एशिया में आता है, इसलिए हम इसको ट्रांस कॉन्टिनेंटल कंट्री बोलते हैं। तो अब कुछ सागर हैं जहाँ से इसकी लोकेशन देखते हैं, जैसे कि ब्लैक सागर इसके नॉर्थ की तरफ में पड़ता है और नीचे साउथ और पश्चिम वाले हिस्से की तरफ में हम जाते हैं तो मेडिटेरेनियन सी पड़ता है। कैस्पियन सागर किधर पड़ेगा? इसके पूर्वी वाले हिस्से की तरफ, और और भी यदि हम आगे जाते हैं तो अरल सागर पड़ता है। तो ये इसकी थी location. The major part of the country lies in the Anatolian plateau of western Asia. Anatolia का जो पठार है उसी के ऊपर ये ज़्यादातर हिस्सा इसका लोकेटेड है वेस्टर्न एशिया में, जबकि जो स्मॉल पार्ट है ना वो लोकेटेड है साउथ ईस्टर्न यूरोप के बाल्कन पेनिसुला में पड़ता है बाकी का इसका हिस्सा। इसके बाद हम सीधे चलते हैं पी आई बी की तरफ और देख लेते हैं पहली खबर। पी आई बी की पहली खबर हम देखने वाले हैं क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए भारत कौन कौन से प्रयास कर रहा है। यूनियन बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में केंद्र सरकार कौन कौन से प्रयास कर रही है, इसका उल्लेख हाल ही में अभी जो जी ट्वेंटी की मीटिंग चल रही है उन तो हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर है ना भूपेंद्र, इन्होंने अपने बजट में उल्लेख किया है। तो जो यूनियन बजट दो हज़ार तेईस है इसमें कौन कौन से हाइलाइट्स हमको देखने को मिल रहे हैं, तो यहाँ आप कुछ बा, बातें बताई गई हैं कि किस प्रकार से इंडिया कमिटमेंट किया है इंडिया के एनर्जी ट्रांजिशन के मामले में। एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब ये होता है कि इंडिया कौन कौन से प्रयास करेगा जब जाकर के वो जो फॉसिल फ्यूल है या फिर जो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है उसकी उसको छोड़ कर के रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ में बढ़ सकता है। इसके लिए कौन कौन से प्रयास हम करने वाले हैं, यूनियन बजट दो हज़ार तेईस चौबीस में इसका उल्लेख किया गया है। तो ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि जब भी क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड मेंस में आंसर राइटिंग के लिए आता है तो ये सारी की सारी बातें आप उल्लेख कर सकते हैं, ठीक है। बार बार चीज़ें रिपीट होती हैं तो अपने आप हमारे माइंड में बैठते जाती हैं। जैसे कि आप कभी नहीं भूल सकते, भारत ने दो हज़ार सत्तर तक घोषणा किया है कि हम दो हज़ार सत्तर तक, ठीक है, जीरो कार्बन उत्सर्जन वाला कंट्री बन जाएंगे, जीरो कार्बन इमिशन वाला कंट्री बन जाएंगे। इसका मतलब ये है कि हम उतना ही कार्बन उत्सर्जन करेंगे जितना हम सोख सकें, और वो सोखेंगे कैसे करके? पेड़ पौधों को लगा करके। इसके साथ साथ में कोयले से जो हम बिजली बना रहे हैं, कोयले का जो इस्तेमाल कर रहे हैं, पेट्रोल डीजल का इस्तेमाल कर रहे हैं, उन सबको कम करके हम ये काम कर सकते हैं। रिन्यूएबल एनर्जी का कितना हिस्सा हम पैदा करेंगे अपनी ज़रूरत का, इसके साथ साथ में जी डी पी के हिसाब से रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर हम कितना डिपेंड हो जाएंगे, ये सारी की सारी जो घोषणाएं हैं ना बहुत महत्वपूर्ण हैं हमारे लिए। पहला जो कदम है वो एनर्जी ट्रांजिशन को लेकर के ही है। एनर्जी ट्रांजिशन को आप अच्छी तरह से समझ गए हैं कि अभी हाल में आप देख रहे हैं सड़कों में जो गाड़ियां दौड़ रही हैं, ठीक है, लगभग निन्यानवे परसेंट जो है पेट्रोल और डीजल से चल रही है। घर में आपकी जो बिजली पहुंच रही है वो बिजली कोयले से बन रही है। तो ये सब चीज़ों को हमें छोड़ना है, कोयले के ऊपर डिपेंडेंसी छोड़ना है, पेट्रोल डीजल के ऊपर डिपेंडेंसी को हमें कम करना है। यही चीज़ कहलाती है एनर्जी ट्रांजिशन। इस बार के बजट जो है प्रोवाइड करता है पैंतीस हज़ार करोड़ रुपया की for priority capital investment. Capital investment किया जा रहा है कहाँ पर? एनर्जी ट्रांजिशन की तरफ। इसके साथ साथ में नेट जीरो के ऑब्जेक्टिव की तरफ हमें बढ़ना है, तो ये पैंतीस हज़ार करोड़ रुपया हम खर्च कर रहे हैं। इसी में एनर्जी सिक्योरिटी भी आ गई है। किसके द्वारा है ये? Ministry of petroleum and natural gas की तरफ से है। फिर बात कर लेते हैं हम ग्रीन हाइड्रोजन मिशन की। इसका जो टोटल आउटले है वो है उन्नीस हज़ार सात सौ करोड़ रुपया। ये क्यों हम दे रहे हैं? ताकि जो एनर्जी ट्रांजिशन है ना वो आसानी से हो सके, हम हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर सकें फ्यूल के तौर पर। इसके साथ साथ में हम जो है फॉसिल फ्यूल का जो इम्पोर्ट कर रहे हैं उसके ऊपर डिपेंडेंसी को कम करना चाहते हैं। तीसरे नंबर का जो प्रयास किया जा रहा है वो एनर्जी स्टोरेज प्रोजेक्ट को लेकर के है। इकोनॉमी हमारी बढ़ते जा रही है। इकोनॉमी को यदि हमें सस्टेनेबल तरीके से ग्रोथ करना है, उसके रास्ते में चलाना है, बैटरी एनर्जी स्टोरेज सिस्टम हमारे पास होना चाहिए जिसकी कैपेसिटी होगी चार हज़ार M W H, will be supported with viability gap funding. और ये जो पैसा है कहाँ से आने वाला है? वायबिलिटी गैप फंडिंग के माध्यम से आने वाला है। ठीक है, तो यहाँ जो एम डब्ल्यू एच यूज़ किया गया है चार हज़ार एम डब्ल्यू एच मतलब मेगावाट हावर। फिर बात करी जाती है वायबिलिटी गैप फंडिंग की, तो वायबिलिटी गैप फंडिंग के माध्यम से ही ये पैसा आने वाला है, तो इसको हम समझ लेते हैं क्या होता है।
तो देखिए, Viability gap funding scheme government of India की तरफ से लॉन्च की गई थी। वायबिलिटी गैप फाइनेंस का मतलब होता है एक ग्रांट देना support projects that are economically justified but no financially viable. Viability gap funding के माध्यम से एकमुश्त राशि जो है सरकार प्रोवाइड कर देती है ऐसे प्रोजेक्ट को जो कि इकोनॉमिक तरीके से जस्टिफाई किए जा सकते हैं, लेकिन फाइनेंशियली तरीके से उतने ज़्यादा वो मजबूत नहीं है, इसके चक्कर में वो पूरे नहीं हो पाते। तो सरकार क्या काम करती है, इकट्ठे पैसे दे देती है। The scheme is designed as a plan scheme to be administered by Ministry of Finance. इसका प्रसा इसका एडमिनिस्ट्रेशन कौन करेगा? इसका प्रशासन करे किया जाएगा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। And amount in the budget are made on year to year basis. और इसमें जो पैसा डाला जाएगा वो साल दर साल अलग अलग रहने वाला है। इस प्रकार की जो ग्रांट होती है वी जी एफ स्कीम के अंतर्गत वो प्रोवाइड करी जाती है एज ए कैपिटल सब्सिडी। ठीक है, जैसे कि कोई कंपनी है पूंजी लगाना चाहती है ग्रीन प्रोजेक्ट के ऊपर, लेकिन पैसे की कमी है, तो सरकार उस पैसे की कमी को पूरा करने के लिए कैपिटल सब्सिडी के तौर पर वी जी एफ प्रोवाइड करती है। ठीक है, वायबिलिटी गैप फंडिंग प्रोवाइड करती है। वहीं इसके इतिहास की तरफ में यदि हम देखें तो ये जो वायबिलिटी गैप फंडिंग स्कीम है इसको लॉन्च किया गया था दो हज़ार चार में, ताकि इन प्रोजेक्ट को सपोर्ट दिया जा सके जो कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंतर्गत में आते हैं। मतलब कुछ ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिसमें सरकार मिलकर के काम कर रही थी, प्राइवेट कंपनी मिलकर के काम कर रहे थे, तो ऐसे प्रोजेक्ट के अंतर्गत इस स्कीम को लॉन्च किया गया था ताकि उसको हम पूरा कर सकें। फिर बात करी जाती है रिन्यूएबल एनर्जी एवैक्यूएशन की। ठीक है, तो जो inter state transmission state for evacuation and grid integration of तेरह gigawatt renewable energy from Ladakh is be constructed with investment of बीस हज़ार सात सौ crore including central support of आठ हज़ार तीन सौ करोड़। तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि किस प्रकार से लद्दाख में हम तेरह गीगावाट की बिजली पैदा करेंगे और उसको उसका इंटीग्रेशन किया जाएगा इंटर स्टेट ट्रांसमिशन के माध्यम से। तो यहाँ से बिजली पैदा होने वाली है और दूसरी जगह में इसका ट्रांसमिशन किया जाना है। इसके लिए है बीस हज़ार करोड़ रुपया, केंद्र सरकार इसमें खर्चा कर रही है आठ हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए। वहीं गोवर्धन स्कीम की यदि बात करें तो पाँच सौ नए waste to wealth plants, plants का मतलब यहाँ पर पेड़ पौधे नहीं है, प्लांट्स का मतलब है यहाँ पर गोबर गोबर गैस के प्लांट।
वेस्ट टू वेल्थ पाँच सौ नए गोबर गैस प्लांट स्थापित किए जाएंगे गोवर्धन स्कीम के अंतर्गत। गोवर्धन स्कीम क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है galvanising organic bio agro resources Dhan. Scheme will be established for promoting circular economy. ठीक है, सर्कुलर इकोनॉमी हम किसको बोलते हैं? जैसे कोई प्रोडक्ट तैयार हो रहा है, इसके बाद हमने उसको वेस्ट कर दिए, कूड़े कचरे में डाल दिए। अब लेकिन यदि उस कूड़े कचरे को आप क्या काम कर रहे हैं, फिर से कहीं इस्तेमाल कर ले रहे हैं, तो उसको हम जो बोलते हैं सर्कुलर इकोनॉमी। जैसे कि प्लास्टिक की यदि हम बात करें, एक बार हम इस्तेमाल करते हैं, दूसरी बार उसको फेंक देते हैं, लेकिन वहीं यदि हम उसका उपयोग करने लग जाएं, उसको गला करके, ठीक है, फिर से प्लास्टिक बनाएं, तो वो सर्कुलर इकोनॉमी के अंतर्गत आ जाता है। सॉइल की फर्टिलिटी को लेकर के यहाँ पर कुछ महत्वपूर्ण डेटा हमको मिला है, इसको हम देख लेते हैं। ठीक है, यदि हम जो है global land outlook second edition report की बात करें जो कि जारी किया जाता है U N C C D के द्वारा, United Nations Convention to Combat Desertification, इसकी एक रिपोर्ट है, उसका सेकेंड एडिशन। तो जो ग्लोबल एक्सटेंट है लैंड डिग्रेडेशन का, ठीक है, लैंड डिग्रेडेशन का मतलब ये है भूमि का जो उपजाऊपन है उसमें गिरावट आना, उसमें फैलाव होना। एस्टिमेशन लगाया जा रहा है बीस से चालीस परसेंट, जितना भी टोटल लैंड एरिया है ना उसका बीस से चालीस परसेंट लैंड डिग्रेडेशन होने वाला है। ये डायरेक्टली प्रभाव डालने वाला है nearly half of the working population, spanning the world's cropland, dry land, wetland, forest and grassland. किसी भी प्रकार का लैंड की यहाँ पर बात हो रही है, पूरी जो वर्किंग के वर्किंग पॉपुलेशन है, आधी जनसंख्या प्रभावित हो जाएगी इससे। पंद्रहवें नंबर का जो सेशन था कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ का, कॉप पंद्रह का, ठीक है, किसका, U N C C D का, ये आयोजित हुआ था नौ से बीस मई दो हज़ार बाईस। यहाँ पर कंट्री एग्री हुई थी कि हम रिसोर्ट करेंगे, फिर से वापस लाएंगे, फिर से जिंदा करेंगे एक बिलियन हेक्टेयर डिग्रेडेड लैंड को दो हज़ार तीस तक। कैसे करके होगा ये? डाटा कलेक्शन के माध्यम से, मॉनिटरिंग के माध्यम से और रिपोर्टिंग के माध्यम से। तो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है कई सारी स्कीम या फिर प्रोग्राम जिसमें इंक्लूड है inter alia national afforestation programme, green India mission, watershed development component of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana, ठीक है।
जो कि कंट्रीब्यूट करती हैं रिस्टोरेशन का जो छब्बीस मिलियन हेक्टेयर का हम टारगेट रखे हैं उसमें काफ़ी बड़ा ये कंट्रीब्यूशन करती हैं। इसके साथ साथ में achievement of land degradation neutrality with focus on sustainable and optimum utilization of land resources. Watershed development component, shortcut में डब्ल्यू डब्ल्यू डी सी इसको बोलते हैं। ये किसकी अंतर्गत है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। इसको लॉन्च किया गया था दो हज़ार पंद्रह में। ये योगदान देती है लैंड की रेस्टोरेशन की तरफ थ्रू it's various intervention. कई प्रकार से ये इंटरवेंशन करती हैं जिसमें शामिल है inter alia building of water harvesting structure. यहाँ हमें वाटर हार्वेस्टिंग स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। Area brought under protection irrigation, कुछ एरिया ऐसा है जिसको इरिगेशन के अंतर्गत लाया गया है जहाँ पर पहले सिंचाई की सुविधा नहीं थी, ठीक है। इसके साथ साथ में एरिया ब्रॉट अंडर प्लांटेशन, कुछ एरिया ऐसा भी है जहाँ पर कभी पेड़ पौधे नहीं होते थे तो वहाँ हमने पेड़ पौधे लगाए हैं। तो स्पेस एप्लीकेशन सेंटर अहमदाबाद ने रिलीज़ किया है latest version of the desertification and land degradation atlas of India, ठीक है। तो इसने एक प्रकार से मैप तैयार किया है कि कहाँ कहाँ पर हमारी मृदा खराब है, कहाँ कहाँ प्रयास हमें किए जाने हैं। सत्रह जून दो हज़ार इक्कीस को ये मैप तैयार किया गया था। इसके साथ साथ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कुछ मेजर्स लिए हैं, ठीक है, कुछ उपाय किए हैं ताकि हम जो है लड़ाई लड़ सकें डिग्रेडेशन और डेजर्टिफिकेशन से लड़ने के लिए। सबसे पहला जो उपाय किया गया वो तो यही है कि सबसे पहले हमें पता रहना चाहिए कि भारत का कौन कौन सा एरिया है जहाँ की भूमि उपजाऊ नहीं है, कहाँ कहाँ पर सिंचाई के साधन अवेलेबल हैं, कौन सा एरिया एरिया असिंचित है। इन सब का एटलस तैयार करना, मैप के माध्यम से इनको समझना। तो desertification and land degradation atlas atlas को प्रिपेयर किया गया है बाई एस ए सी के द्वारा। ये हमें प्रोवाइड करती है स्टेट वाइज कुछ एरिया जो कि डिग्रेडेशन लैंड में बदल चुका है। इसके साथ साथ में ये हमें हेल्प करता है कि हम कुछ प्लानिंग करें, इम्प्लीमेंटेशन करें कुछ स्कीम का, ताकि ये जो डिग्रेडेशन वाला ज़मीन है इसको हम रिस्टोर कर सकें by providing important data and technical input. इसके बाद फिर एक ऑनलाइन वेबसाइट भी चालू करी गई है, इसको डेवलप किया गया है। इसमें हमें साथ दिया था space application centre S A C Ahmedabad for visualization of degraded area of land with the processing causing degradation.
तो यहाँ पर जो है हमें कुछ और महत्वपूर्ण डाटा मिल जाता है, ठीक है, किस प्रकार से प्रोसेस हो रही है, किस प्रकार कौन कौन से रीजन है जिसके चलते चलते डिग्रेडेशन देखने को मिल रहा है। फिर एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस आता है किसके अंतर्गत, Indian Council for Forestry Research and Education के अंतर्गत, ताकि इन्हेंस किया जा सके साउथ साउथ कोऑपरेशन को। इसका उद्देश्य है नॉलेज को शेयर करना, बेस्ट प्रैक्टिस को प्रमोट करना, इसके साथ साथ में इंडिया का जो एक्सपीरियंस है उसको शेयर करना with cost effective and sustainable land management strategies, developing ideas for transformative project and program and capacity building. तो जब भी हमें पूछा जाएगा कि डिग्रेडेशन और डिजर्टिफिकेशन के लिए भारत क्या क्या कदम उठा रहा है, तो ये सारे के सारे जो पॉइंट है उनको हमें लिखना है। इसके बाद हम चलते हैं the Hindu की तरफ और देख लेते हैं प्रमुख खबरों को। तो जो पहली खबर हम देखने वाले हैं वो ओबीसी के रिजर्वेशन से रिलेटेड है। ओबीसी को भी सरकार की तरफ से दो कैटेगरी में बांट दिया गया है, एक क्रीमी लेयर है और दूसरा होता है non creamy layer. Creamy layer मतलब ये समझ लीजिए जो व्यक्ति क्रीम खा रहा है, क्रीम खा रहा है मतलब वो बड़े लोग हैं, वो अमीर लोग हैं, इनको रिजर्वेशन नहीं दिया जाता है, ये जनरल कैटेगरी के अंतर्गत चले जाते हैं। नॉन क्रीमी लेयर लोग कौन होते हैं? देखिए इसमें एनुअल इनकम को फिक्स कर दिया गया है आठ लाख। यदि किसी ओबीसी लड़की ओबीसी लड़के के फैमिली की जो एनुअल इनकम है, उनके पिता की जो सालाना आय है आठ लाख रुपए से यदि ज़्यादा है तो उसको क्रीमी लेयर की कैटेगरी में डालते हैं और उसको रिजर्वेशन नहीं दिया जाता। क्योंकि हमें अच्छी तरह से पता है कि अभी हाल ही में जो जनरल कैटेगरी के लिए रिजर्वेशन लेकर के सरकार आई है तो उसमें भी आठ लाख रुपए का प्रावधान किया गया है। आपकी यदि सालाना आय इनकम आठ लाख रुपए है तो आपको रिजर्वेशन मिलेगा, आठ लाख से ऊपर जाते हैं आप तो आपको रिजर्वेशन नहीं मिलने वाला है। तो जो क्रीमी लेयर के लोग हैं उनको जनरल कैटेगरी का ही आप समझ लीजिए, उनको किसी प्रकार का रिजर्वेशन नहीं दिया जाता है। दूसरी नंबर की बात यह है, कौन तय करती है कि कौन कौन सी कम्युनिटी, कौन कौन सी कास्ट के लोग ओबीसी में आएंगे, तो ये सब कुछ है केंद्र सरकार के हाथ में। तो यदि आप ओबीसी लिस्ट के अंतर्गत आते हैं तो आपको कौन कौन से फ़ायदे मिल सकते हैं, तो चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट हो चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो, काफ़ी सारे जो प्रोग्राम और स्कीम है उनका फ़ायदा आप उठा सकते हैं। जैसे कि सत्ताईस percent reservation quota government job में आपको मिलने वाला, जैसे आई ए एस, I P S और भी जो स्टेट गवर्नमेंट की हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट की हो, like I I M and I I Ts.
दूसरी नंबर की बात, there is a relaxation with respect to upper age limit for various examination like U P S C civil service exam. दूसरे नंबर की बात यह है, यदि आप ओ बी सी में नॉन क्रीमी लेयर में आ रहे हो तो आपको एज में भी छूट दी जाएगी, जैसे कि तीन साल, पाँच साल। इसके साथ साथ में कितने अटेम्प्ट आप दे सकते हैं इस मामले में भी आपको छूट मिलती है, पार्टिकुलरली यदि यू पी एस सी पी एस सी की हम बात कर लें तो। इसके अलावा हमें रिलैक्सेशन मिलता है कट ऑफ मार्क्स में, जैसे कि कोई व्यक्ति जनरल कैटेगरी का व्यक्ति निन्यानवे में पास हो रहा है तो आप जो है नब्बे में पास हो जाएंगे, या फिर नाइन्टी एट नाइन्टी फाइव में आप पास हो जा रहे हैं। तो इस प्रकार से आपको कट ऑफ मार्क्स में भी छूट मिल जाती है। थोड़ा सा हम इतिहास की तरफ जाएंगे और कुछ संवैधानिक प्रावधान भी हम देखने वाले हैं। मंडल कमीशन के रिकमेंडेशन के हिसाब से ही केंद्र सरकार ने इशू किया था एक ऑफिस ऑफ मेमोरेंडम कि हम जो है रिजर्व करेंगे सत्ताईस परसेंट पोस्ट सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विसेज में, किसके लिए? ओ बी सी के लिए। लेकिन इस ऑर्डर को चैलेंज कर दिया गया था Indira Sawhney case supreme court के द्वारा उन्नीस सौ बयानवे में। Indira Sawhney and other versus government of India के नाम से इसको जाना जाता है। फिर सुप्रीम कोर्ट की जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी उसने अपना डिसीजन क्या दिया, उन्होंने अपहेल्ड कर दिया था सत्ताईस परसेंट की रिजर्वेशन को, किसके लिए? ओ बी सी के लिए। इन यहाँ एक वर्ड यूज़ किया गया है अपहेल्ड। अपहेल्ड का मतलब होता है सही ठहराना। लेकिन इसी वर्डिक्ट में जो सुप्रीम कोर्ट है उसने क्लियर कर दिया था कि जो क्रीमी लेयर है O B Cs should be excluded from reservation. उसी टाइम में सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया था कि जो है सुप्रीम कोर्ट की जो क्रीम ओ बी सी की जो क्रीमी लेयर है उसको रिजर्वेशन से बाहर करना पड़ेगा, एक्सक्लूडेड फ्रॉम रिजर्वेशन। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक कमीशन बनाई थी, ठीक है, जिसको चेयर्ड कर रहे थे जस्टिस रामनंदन प्रसाद, ताकि आइडेंटिफाई किया जा सके creamy layer among O B Cs, O B C में कौन कौन व्यक्ति क्रीमी लेयर के अंतर्गत आएगा। फिर ये जो कमीशन था इसके रिकमेंडेशन जो थे as such approved by the central government, इसने जो भी रिकमेंडेशन दिया उसको अप्रूवल फिर दिया गया सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। इसी पर आधारित सेंट्रल गवर्नमेंट ने इशू किया था एक ऑर्डर, ठीक है, इसमें कुछ गाइडलाइन थे, कुछ क्राइटेरिया थी जिसके तहत क्रीमी लेयर को एक्सक्लूड किया जाएगा ओ बी सी से। The same criteria and guidelines are still in force for identify creamy layer among O B Cs. और आज के टाइम में भी जो है यही क्राइटेरिया चलता है।
बात कर लेते हैं हम न्यूज़ की। तो अभी जो हम लिमिट फिक्स किए हैं O B C non creamy layer के लिए वो पर्याप्त है, ऐसा केंद्र सरकार का कहना है। एग्जिस्टिंग जो इनकम लिमिट है जिसके अंतर्गत हम डिटरमाइन कर पाते हैं नॉन क्रीमी लेयर को अमंग अदर ओबीसी क्लासेस, ठीक है, among other O B C other backward classes. यहाँ से यदि आपको नॉन क्रीमी लेयर की पहचान करना है, इसके लिए हमने रुपए पैसों की लिमिट लगा दी कि आठ लाख से कम इनकी इनकम, इसलिए हम इनको ओबीसी में रख रहे हैं और रिजर्वेशन का फ़ायदा दे रहे हैं। तो ये सुफिशिएंट है, ऐसा अभी कहना है यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से। ये बात कही गई थी social justice ministry said in parliament on Tuesday. Currently जो एनुअल इनकम है, ठीक है, ऑफ बोथ पेरेंट, माता और पिता की जो इनकम है आठ लाख या फिर आठ लाख रुपए है या फिर इससे ज़्यादा है, तो इनको एक्सक्लूड कर दिया जाता है ओबीसी के फ़ायदों से, from availing themselves of reservation, putting them in creamy layer category, leaving benefit only for those earning less than that. केवल आठ लाख से यदि आप कम कमा रहे हो तभी आपको जो है रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलने वाला है ओबीसी कैटेगरी का। इसके बाद हम सीधे चलते हैं अर्थक्वेक की तरफ। पार्टिकुलरली हम बात करेंगे टर्की में जो अर्थक्वेक आया है उसका एपिसेंटर कहाँ है, एपिसेंटर किसको बोलते हैं, हाइपोसेंटर क्या होता है, इन सबको हम समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो होता है हाइपोसेंटर। हाइपोसेंटर वो पॉइंट है, एक प्रकार से केंद्र बिंदु होता है जहाँ से अर्थक्वेक का उद्गम हुआ है। उसी के जस्ट सीधे ऊपर नब्बे डिग्री में आप ऊपर चले जाइए, एकदम नब्बे डिग्री में जब आप ऊपर जाते हैं, जैसे कि ये वाला पिक्चर आप देख लीजिए <clears throat> Google के नीचे जो लिखाना है, ये हाइपोसेंटर है। हाइपोसेंटर के एकदम आप ऊपर में जाइए नब्बे डिग्री में, उसके ऊपर जो जगह है वो एपिसेंटर कहलाती है। ठीक है, ज़मीन के ऊपर का जो पॉइंट है, जैसे कि मैं एक तो ज़मीन के अंदर एक पॉइंट है जिसको हम हाइपोसेंटर कह रहे हैं और एक ज़मीन के ऊपर है उसको हम एपिसेंटर कह रहे हैं। तो टर्की में जो अर्थक्वेक आया था उसका जो हाइपोसेंटर है ना, <clears throat> उसका आज हमने मैप भी देखे थे। ठीक है, तो यहाँ पर दो चीज़ तो हम समझ चुके हैं। अब हम बात करते हैं फॉल्ट लाइन क्या होती है। ये इस बक्से को आप देखिए, एक बॉक्स ये है, इतना है आधा हिस्सा, और दूसरा हिस्सा ये है। ठीक है, दोनों के बीच का जो जॉइंट है इसको हम फॉल्ट लाइन बोल रहे हैं। ठीक है, फॉल्ट लाइन बोल रहे हैं। अब इनको आप एक प्रकार से समझ लीजिए कि ये दो बड़ी बड़ी प्लेटें हैं। ठीक है, दोनों के बीच में जब किसी प्रकार की गति होती है, ठीक है, जब हम इनमें किसी प्रकार का मूवमेंट देखते हैं, उस मूवमेंट के चलते चलते एनर्जी उत्पन्न होती है, ठीक है, और उसी एनर्जी से भूमि में कंपन पैदा होता है, उसी को ही हम जो है भूकंप बोलते हैं या फिर पृथ्वी का कांपना बोलते हैं। ये जो प्लेटें हैं कई प्रकार से गति कर सकती हैं, जैसे कि इस वाले पिक्चर में आप देख लीजिए, ऊपर नीचे गति हो रही हैं, इसको हम एक्सटेंशन बोलते हैं। दूसरी बात कंप्रेशन बोलते हैं, ठीक है। दूसरा जो पिक्चर आप देख रहे हैं इसमें हमें कंप्रेशन दिखाई दे रहा है। इसमें क्या होता है, प्लेटें एक दू, एक प्लेट दूसरी प्लेट से दूर जा रही है, ठीक, लेकिन इसमें हम देख रहे हैं कि एक प्लेट दूसरे प्लेट की तरफ में आ रही है, इसको हम कंप्रेशन बोलते हैं और ये एक्सटेंशन है। एक प्लेट इधर जा रही, दूसरी इधर जा रही, एक्सटेंशन है। और ट्रांसफॉर्मेशन कब होता है, जब दोनों जो है पैरेलल में आगे पीछे गति करती हैं, तो इससे ट्रांसफॉर्मेशन होता है। तो ये जो चीज़ें दिखाई दी हैं, यहीं से बहुत सारी चीज़ों का निर्माण होता है, जैसे कि कोई स्थल ऊपर उठ जाता है, कोई स्थल नीचे धंस के समुद्र का रूप ले लेता है या फिर गड्ढा बन जाता है। तो वो इन्हीं प्लेटों के संचरण के माध्यम से संभव होता है। यहाँ पे इस पिक्चर से आप और भी ज़्यादा क्लियर तरीके से देख सकते हैं कि किस प्रकार से भूकंप आता है। ये फॉल्ट है दोनों प्लेटों के बीच में, ठीक है, दरार है, और जस्ट जहाँ से आया है, जहाँ पर इनका टकराव हुआ है, इसको हम फोकस बोलते हैं, हाइपोसेंटर। इसके जस्ट ऊपर में, ज़मीन के ऊपर में है ये एपिसेंटर। तो the point within the earth where faulting begins is the focus और हाइपोसेंटर। इसी को फोकस और इसी को हम हाइपोसेंटर बोलते हैं। थोड़ी सी बेसिक जानकारी हम अर्थक्वेक के बारे में और भी देखेंगे कि आखिर अर्थक्वेक होता क्या है। अर्थक्वेक कुछ नहीं होता है, एक प्रकार से पृथ्वी का कांपना ही, पृथ्वी की जो सरफेस है उसमें जो कंपन होता है उसको ही हम अर्थक्वेक कहते हैं। ये सेकिंग आखिर हो क्यों रहा है? ये हो रहा है movement in earth's outermost layer. पृथ्वी की जो आउटर मोस्ट लेयर है उसमें गति होते हो रही है, उसी लेयर में गति के चलते चलते पृथ्वी में कंपन हो रहा है। तो आखिर अर्थक्वेक घटित होता क्यों है? चूंकि जो चूंकि हम देखते हैं ना कि पृथ्वी एकदम सॉलिड टाइप में दिख रही है, लेकिन यदि हम सरफेस के थोड़े से भी नीचे जाते हैं तो वहाँ पर हमें बहुत सारी एक्टिविटी देखने को मिलती है, अंदर ही अंदर बहुत सारी हलचलें हो रही हैं।
हमारी जो अर्थ है चार बेसिक लेयर से मिलकर के बनी है, उनके नाम यहाँ पर आपको बताए गए हैं पिक्चर में। जैसे कि केंद्र में इनर कोर है, इसके बाद आउटर कोर पड़ जाता है, फिर है मेंटल और फिर है क्रस्ट। लेकिन क्रस्ट और मेंटल के बीच में एक मोटी सी परत है, बहुत ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन इस परत को हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। ठीक है, ये छोटी सी जो परत है, पतली सी जो परत आपको दिखाई दे रही, इसको हम लिथोस्फीयर बोलते हैं। तो सॉलिड क्रस्ट है, इसके बाद हॉट नियरली सॉलिड मेंटल है, गर्म भी है लेकिन सॉलिड मेंटल है। इसके बाद हम देखते हैं कि लिक्विड आउटर कोर है एंड सॉलिड इनर कोर है, लेकिन जो इनर कोर है वो सॉलिड है, आउटर कोर कैसा है, लिक्विड के रूप में है। तो जो हमारा सॉलिड क्रस्ट है और जो ऊपरी परत है, ठीक है, जिसको सख्त लेयर बोल रहे हैं मेंटल की, make up a region called lithosphere. Crust और मेंटल के बीच में एक लेयर है, सख्त लेयर है, जिसको हम लिथोस्फीयर कह रहे हैं। लेकिन लिथोस्फीयर में भी हमें कंटिन्यू प्लेटों, कंटिन्यू पीसेस नहीं है। That wraps around the whole earth like an egg shell. जैसे अंडे की खोल रहती कंटिन्यू, वैसी बिल्कुल भी नहीं है ये। ये तो वास्तव में जो है जाइंट पजल पीसेस से मिलकर के बनी है, जिनको हम टेक्टोनिक प्लेट बोलते हैं। बहुत सारी प्लेटों से मिलकर के ये पृथ्वी की ऊपरी जो लिथोस्फीयर है ना, उसका निर्माण किया गया है। टेक्टोनिक जो प्लेट होती है ना, कॉन्स्टेंटली कंटिन्यू शिफ्ट कर रही हैं एक एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। अराउंड the viscous और स्लोली फ्लोइंग मेंटल लेयर बिलो, नीचे मेंटल की लेयर है, उसी के ऊपर ये तैरते रहती हैं। और यहाँ पर हमको सभी प्रकार की प्लेटें दर्शाई गई हैं, जैसे कि ये यूरेशियन प्लेट है और यहाँ पर हमको अरेबियन प्लेट देखने को मिल रहा है। ये वाला जो हिस्सा अरेबियन प्लेट का है और ये बहुत बड़ा जो हिस्सा है ये अफ्रीकन प्लेट है, ठीक है, ये ईरानियन प्लेट है। और यहीं पर पड़ जाता है बेचारा टर्की, और टर्की चूँकि ज्वाइंट वाले हिस्से में आ जाता है, इसी के चलते चलते यहाँ पर भूकंप की घटनाएं हमको देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर कौन कौन सी प्लेटें हैं इनको आप समझने की कोशिश करिए। ईरान वाली प्लेट है, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है ईरानियन प्लेट है। फिर उसी के नीचे है अरेबियन प्लेट। फिर ये बहुत बड़ा जो हिस्सा आप देख रहे हैं ये पूरा का पूरा अफ्रीकन प्लेट है और ऊपर की तरफ में आ जाती है यूरेशियन प्लेट।
तो हम देख रहे हैं ये जो प्लेटें हैं ना, नॉन स्टॉप तरीके से गति करते रहती हैं। हमारे अर्थ के जो क्रस्ट है यहाँ पर नॉन नॉन स्टॉपेबल जब मूवमेंट होता है तो इसी से तनाव पैदा होता है हमारे क्रस्ट में। जब ये तनाव इतना ज़्यादा हो जाता है, इसके चलते चलते क्रैक विकसित हो जाते हैं, दरार पड़ जाती है और इसी को ही हम फॉल्ट बोलते हैं। When tectonic plates move it also causes movement at the fault. जब टेक्टोनिक प्लेटें मूव करती हैं, इसका मतलब ये है जो फॉल्ट है उसमें भी हमें मूवमेंट देखने को मिलता है। An earthquake is the sudden movement of earth crust at a fault. तो अर्थ का क्रस्ट की हम बात कर रहे हैं, ऊपरी लेयर की बात कर रहे हैं, वहाँ पर जब हमें मूवमेंट देखने को मिल जाता है उस फॉल्ट वाली जगह में, तो उसी को हम बोलते हैं अर्थक्वेक बोलते हैं। फॉल्ट लाइन हम किसको बोलेंगे? वो फॉल्ट लाइन हो गई जहाँ पर दो प्लेटें आपस में जुड़ी हुई हैं। इसके साथ साथ में एपिसेंटर हम किसको कहेंगे? उस लोकेशन को जहाँ पर अर्थक्वेक चालू हो जाता है। तो अर्थक्वेक का जो मोस्ट इंटेंस शेकिंग है is often felt near the epicentre. Epicentre के आसपास में जितना भी एरिया रहेगा वहाँ पर भूकंप का प्रभाव सबसे ज़्यादा हमको देखने को मिलता है। फिर भी जो वाइब्रेशन है ना अर्थक्वेक का, इसको आप फील भी कर सकते हैं, डिटेक्ट भी कर सकते हैं सैकड़ों किलोमीटर दूर से, और even thousand of miles away from the epicentre. न केवल सैकड़ों किलोमीटर, हजारों किलोमीटर तक इसको फील किया जा सकता है। फिर हम अर्थक्वेक को मेज़र कैसे करके करते हैं? देखिए, अर्थक्वेक के माध्यम से जो एनर्जी ट्रेवल करती है पृथ्वी से होते हुए, पृथ्वी के में वाइब्रेशन पैदा करती है, वो एनर्जी को हम सीस्मिक वेव बोलते हैं। Scientist can measure these seismic waves on instrument called seismometer. वैज्ञानिक लोग सिस्मोमीटर की सहायता से इन तरंगों को मापते हैं। तो कुछ कुछ जो सिस्मोमीटर होते हैं ना, वो इन तरंगों को जिगजैग के रूप में डिटेक्ट करते हैं। इसके बाद हम सीधे चलते हैं editorial वाले पेज की तरफ और देख लेते हैं प्रमुख एडिटोरियल्स को। तो आज हम सबसे ज़्यादा जो मेनली फोकस करेंगे वो एक editorial है जो कि हेल्थ सेक्टर के ऊपर फोकस करने की बात करता है। पार्टिकुलरली इस editorial में बजट जो प्रस्तुत किया गया है उसकी आलोचना आलोचना करी जाती है, मतलब उसका क्रिटिसिज्म किया जाता है और कौन कौन से प्रयास गवर्नमेंट को करने चाहिए थे, क्या गवर्नमेंट जो प्रयास कर रही है वो इनफ है कि नहीं है, इसके ऊपर ये editorial फोकस करता है।
तो शुरू की जो बातें लिखी हैं वो हमारे उतनी ज़्यादा बिल्कुल काम की नहीं है, ठीक है। शुरू में बजट के बारे में बताया जाता है। यदि आप जो है बजट को केवल फाइनेंशियल एलोकेशन के हिसाब से देखते हो तो बजट हमें एकदम बोरिंग लगने लग जाता है। लेकिन ये जो बजट होता है ना, ये सरकार का रियल में क्या इंटेंट है, क्या विज़न है आने वाले साल के लिए, उसका एक झांकी प्रस्तुत करता है। इसलिए इसका लोग बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार करते हैं। तो जैसे ही वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ था, ठीक है, वर्ल्ड वार ख़त्म हुआ, U K devastated, the National Health Services was launch as means to revive the society. अब वर्ल्ड वार के चलते चलते सोसाइटी कितनी ज़्यादा बुरी तरह से प्रभावित हुई थी, उसका हेल्थ सेक्टर कितना चरमराया होगा आप सोच सकते हैं। इसी के चलते चलते नेशनल हेल्थ सर्विस वहाँ पर लॉन्च की गई थी। तो फाइव जाइंट एविल्स हैं, want, disease, ignorance, squalor and idleness, ठीक है। ये उन्होंने बताया था कि ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं जिनको हमें एड्रेस करना चाहिए। वहीं हम बात कर लें इंडिया के विज़न की, तो हमें जो है सबसे ज़्यादा जो बेसिक सर्विस है उसके ऊपर फोकस करने की ज़रूरत है, जैसे कि nutrition, health, employment, education, environmental sanitization and hygiene, rather than airport, highway, speed train. तो भारत को अभी सबसे पहले तो ये देखना है कि बेसिक चीज़ें हम लोगों को प्रोवाइड करें। एयरपोर्ट की आम नागरिक को बिल्कुल ज़रूरत नहीं है हमारे जैसे लोगों को, ना ही हमें हाईवे की ज़रूरत, ना ही हमें स्पीड ट्रेन्स की ज़रूरत है। सबसे पहले हमें इंश्योर करना है बेसिक सर्विस जैसे कि न्यूट्रिशन, हेल्थ, एम्प्लॉयमेंट, एजुकेशन और इन्वायरमेंटल सैनिटाइजेशन एंड हाइजीन। तब जाकर के आप एयरपोर्ट, हाईवे और स्पीड ट्रेन में कदम रखिए। यहाँ एक वर्ड यूज़ किया गया था जिसका मतलब होता है गंदगी, मलिनता, ठीक है, स्क्वालर। तो इंडिया ने कुछ कमिटमेंट किया है। It may be urged that government has been fair in this year's budget. ऐसा लग रहा है कि सरकार अपने आप को सोच रही है कि नहीं हम बहुत बढ़िया कर रहे हैं, इतना कर रहे हैं पर्याप्त है। क्या क्या किए हैं, ठीक है, अस्सी करोड़ लोगों को आपने फ्री फूड गेन प्रोवाइड किया था, आपने पाँच सौ बैकवर्ड ब्लॉक को डेवलप किया है। इसके साथ साथ में आप पक्के मकान बना बना करके दे रहे हो, क्लीन वाटर और टॉयलेट अवेलेबल करा रहे हो। इसके साथ साथ में आप एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, किसके माध्यम से, मनरेगा स्कीम के माध्यम से। इसके अलावा आप जो है स्किल डेवलपमेंट का काम कर दे रहे हैं।
लेकिन इन सब के माध्यम से आप अपने लक्ष्य को नहीं हासिल कर सकते हैं। इनके माध्यम से जो बढ़ती हुई असमानताएं हैं भारत में, ठीक है, किसी के पास बहुत ज़्यादा धन है और कोई एकदम गरीब है, रोड पे चल रहा है, खाने के लिए पैसे नहीं है, खाने के लिए, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन है जिसको इनइक्वालिटी बोलते हैं, असमानता बोलते हैं। तो इनको आप कैसे करके एड्रेस करोगे? इनको आपको जो है क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना पड़ेगा, हेल्थ केयर के ऊपर पैसे खर्च करना पड़ेगा, न्यूट्रिशन पर, पोषण पर आपको ध्यान देना पड़ेगा। Not just food grain but protein and other supplementary food that are currently unaffordable. खाली आप जो है राशन की दुकान में गेहूं और चावल दे करके ये सोच रहे हैं कि गरीब पेट भर लेगा, तो उसकी भूख ही को मार सकते हो आप, उस पोषण को आप जो है कुपोषण को आप नहीं ख़त्म कर सकते। अब आप सोचिए वो महिला जो कि खाली गेहूं और चावल राशन की दुकान से ले जा ले रही है, उसके पास तेल खरीदने के लिए पैसा नहीं है, अंडे, मांस, मछली, दूध, घी, ये सब खाने के लिए उसके पास पैसे नहीं हैं, तो उनके जो लड़के बच्चे हैं वो बताइए कुपोषित होंगे कि नहीं होंगे। इसलिए हमें खाली फूड ग्रेन्स के ऊपर फोकस नहीं करना है, प्रोटीन और अदर सप्लीमेंट्री फूड्स के ऊपर भी हमें फोकस करने की ज़रूरत है। यहाँ एक वर्ड यूज़ किया गया है इम्पेरेटिव। इम्पेरेटिव का मतलब होता है अति आवश्यक, very important. No country can go far if a significant proportion of its population. कोई भी कंट्री विकास नहीं कर पाएगी यदि इसका जो पॉपुलेशन है, इसकी जो जनसंख्या है वो इलिटरेट है, अनपढ़ है, अनहेल्दी है और मालनरिश्ड है। तीन बातें हैं, ठीक है, पढ़ी लिखी नहीं है, उसका स्वास्थ्य सही नहीं है, और तीसरे नंबर की बात यह है वो कुपोषण की शिकार है। यदि हमारी जन भारत की जनसंख्या में ये सारी चीज़ें हैं तो समझ लो हमारा देश तरक्की कर ही नहीं सकता है। जितनी भी कंट्री ने आज के टाइम में विकास किया है और जो विकसित देश हैं उन्होंने काफ़ी बड़ी मात्रा में पैसे खर्चा किए हैं एजुकेशन में, हेल्थ में और न्यूट्रिशन के ऊपर। कुछ अध्ययन किया गया था यू एस के ऊपर, ठीक है, so that after Reagan era Reagan era innovation and scientific capability took a hit when public investment in education was reduced to push privatization.
देखिए, प्राइवेटाइजेशन को जब आप बढ़ावा दे रहे थे उस टाइम में इनोवेशन, साइंटिफिक साइंटिफिक कैपेबिलिटी आपकी, यदि आप इधर पैसे कर खर्चा कर दोगे तो आप एजुकेशन के ऊपर जो है पैसा नहीं खर्च कर पाते हैं। तो यहाँ पर आपको फोकस करना है कि जब हम एक तरफ पैसे को रोक रहे हैं तो दूसरी तरफ वो पैसे को हमें डालना ही पड़ेगा। यहाँ तक कि जो निकारागुआ है, इसकी इकोनॉमी इतनी ज़्यादा ख़राब कंडीशन में चल रही है, उसने हेल्थ और एजुकेशन के सेक्टर में पैसा फंसाया, पैसे खर्चा किया। अब आप देखिए ये सारी की सारी चीज़ें आप ऊपर की चर्चा कर लिए। अब आप देखिए बजट को कि किस प्रकार से आपको बजट निराश कर रहा है। एक स्टडी में हमें पता चला है कि दो सौ तीस मिलियन इंडियंस गरीबी की रेखा में चले गए हैं, गरीबी में धकेल दिए गए हैं कोविड नाइन्टीन के चलते चलते। इनका क्या होगा? आपने तो जनगणना किए नहीं है, कैसे करके आपको पता चलेगा? ठीक, आप जनगणना भी इसलिए नहीं करना चाहते हैं क्योंकि आपकी जेब से पैसे ज़्यादा खर्चा करने पड़ेंगे। अभी गरीबी रेखा में सौ लोग हैं, कोरोना के चलते चलते पता चला पचास लोग और ऐड हो गए, तो वो कैसे पता चलेगा? वो जनगणना के माध्यम से, लेकिन सरकार जनगणना करी नहीं है अभी तक। इसके बाद असर की रिपोर्ट क्या कहती है, हमारा जो सरकारी एजुकेशन सिस्टम है वो कितना सफल है आप खुद सोचिए। कई सारे कक्षा पाँच के स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि रीड नहीं कर सकते हैं क्लास टू की टेक्स्ट बुक को। एन एफ एच एस पाँचवें नंबर का जो संस्करण का पाँचवें नंबर की रिपोर्ट जो आई है एन एफ एच एस की, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की, ये बताती है पाँच साल से कम उम्र के बच्चे ऐसे पैंतीस दशमलव पाँच परसेंट ऐसे हैं जो कि स्टंटेड हैं। स्टंटेड मतलब होता है जिनकी हाइट कम है उम्र के हिसाब से देखा जाए तो। और बत्तीस परसेंट बच्चे ऐसे हैं जो कि अंडरवेट हैं, मतलब हाइट के हिसाब से उनका वजन नहीं है। तो स्टंटेड आपको ख़त्म करना है, अंडरवेट आपको ख़त्म करना है। बच्चे पाँचवीं के ऐसे हैं सरकारी स्कूल के जिनको कक्षा दो की किताब तक पढ़ना नहीं आ रहा है, तो आप सोचिए हमारा सरकारी एजुकेशन सिस्टम कितना घटिया है। अब जो एलोकेशन है एजुकेशन एंड न्यूट्रिशन, वो देख रहे हैं कि हम जो है एकदम रुका हुआ है, स्थिर प्रतीत होता है। आपने क्या काम कर दिए हैं, मिड डे मील्स के लिए आपने नौ परसेंट का बजट रिड्यूस कर दिए हैं। इसमें इन्फ्लेशन तो बिल्कुल शामिल भी नहीं है, इन्फ्लेशन को यदि आप शामिल किए होते तो ये बजट और ज़्यादा बढ़ जाता।
Even as data show a shift in enrollment from private school to public school. हम ये अच्छी तरह से जान रहे हैं कि लोगों की आय प्रभावित हुई है। जब लोगों की आय प्रभावित हुई हुई तो उन्होंने क्या काम करे थे, अपने बच्चे जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ रहे थे उनको सरकारी स्कूल में दाखिला कराया, सरकारी स्कूल में उन्होंने उसका नाम लिखा दिया। क्यों? क्योंकि प्राइवेट स्कूलिंग अब जो है अनअफोर्डेबल होते जा रहा था, इसलिए उन्होंने उनका नाम वहाँ से कटवा दिया था। नॉन कम्युनिकेबल जो डिजीज़ बढ़ते जा रहा है, ठीक है, हम देख रहे हैं कि इस प्रकार की जो बीमारियां हैं बढ़ते ही जा रही हैं। मेंटल हेल्थ, गेरियाट्रिक केयर, ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसके चलते चलते कम्युनिकेबल डिजीज़ में लोड बढ़ते जा रहा है। गेरियाट्रिक केयर किसको बोलते हैं? जो वृद्ध लोग होते हैं ना, उनकी जो आप देखभाल करते हैं उसको गेरियाट्रिक बोलते हैं। चौथे नंबर की बात यह है, हमारे पास जो है ह्यूमन रिसोर्सेज की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है and access to affordable diagnosis and treatment. आप अच्छी तरह से जानते हैं, आप थोड़ा सा कान में कुछ प्रॉब्लम हो गई, प्राइवेट डॉक्टर के पास आप जा कर के देखिए कितना पैसा आपसे लेता है और कितना खर्चा आपका हो जाता है। वहीं सरकारी हॉस्पिटल में आप जाइए और इलाज करवा के देखिए, खाली दो ठो दो गोली दे देंगे कि बस इनको खाओ और आराम से सो जाओ। तो ये हाल है हमारे हेल्थ हेल्थ सिस्टम के। एक बार मेरे पैर में मोच आई थी, मैं सरकारी हॉस्पिटल गया था एक बार, मैं सोचा देखता हूँ यहाँ पर दिखा के डॉक्टर को। डॉक्टर ने हाथ लगा के भी नहीं देखा था, टच करके भी नहीं देखा था कि क्या है क्या नहीं है, कैसे दर्द होता है क्या होता, बस उसने खाली गोली दे दिया और बोल दिया कि इनको खाओ आराम लग जाएगा। तो ये है हमारा हेल्थ केयर सिस्टम, वो भी सरकारी। तो लोग सरकारी हॉस्पिटल क्यों जाएंगे, प्राइवेट में क्यों नहीं जाएंगे? यही हाल हमारे एजुकेशन सिस्टम का भी है। सरकारी स्कूलों की आप पढ़ाई देखिए ना, और प्राइवेट स्कूलों की आप पढ़ाई देखिए, कुल मिलाकर के सरकार क्या काम करना चाह रही है कि हम जो है स्कूलिंग से भी अपने हाथ खाली कर लें और हेल्थ केयर सिस्टम से भी अपने हाथ खाली कर लेते हैं। सब प्राइवेट कंपनियों के हाथ में ही, हवाले में ही कर दो और अपन इधर से फ्री हो जाओ। कुल मिलाकर के बात ऐसी आने वाली आने वाले फ्यूचर में। अब फॉल्ट लाइन यहाँ पर कुछ प्रस्तुत करी जाती है। कोविड नाइन्टीन ने तीन जो मेजर फॉल्ट लाइन है वो हम हमको दिखाया था।
ठीक है, फाइनेंशियल रिस्क प्रोटेक्शन लोगों को नहीं मिल पाता है, which is why citizen incurred huge expenses. तो फिर जब फाइनेंशियल रिस्क प्रोटेक्शन मुझे मिला ही नहीं है तो मैं खर्चा क्यों करूँगा। Estimated to be more than सत्तर हज़ार crore even as their income fell. तो इसका अंदाज़ा लगाया जा रहा है सत्तर हज़ार करोड़ रुपया। A broken down primary health, health system, particularly in North, that resulted in a large number of avoidable deaths. Covid nineteen के चलते चलते हमारा जो प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम है ना वो पूरा चरमरा गया था। पार्टिकुलरली हम नॉर्थ इंडिया की बात कर रहे हैं, ऐसी डेथें हुई थी वहाँ पर जिनको हम अवॉइड कर सकते थे। ठीक है, तो हमारा जो प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम है उसे हमें सुधारने की ज़रूरत है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, यहाँ पर सारी सुख सुविधाएं मौजूद होना चाहिए, तब जा कर के आप यहाँ पर अच्छी तरह से इलाज कर पाएंगे। India needs a infusion of resources and a bold imagination to address these. ये सारी की सारी चीज़ों के लिए आपको एड्रेस करना है तो इसके लिए आपको रिसोर्सेस अवेलेबल कराना पड़ेगा। इसके साथ साथ में आपकी जो सोच है उसको भी बड़ी करने की ज़रूरत है, तब जा कर के आप लड़ाई लड़ सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों से नुकसान किसको होता है? गरीब ही मरते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि गरीब मरेंगे केवल गरीब। कोरोना ने ये सिद्ध कर दिया है कि कोविड नाइन्टीन के चलते चलते बहुत सारे अमीर लोग भी नहीं बच पाए हैं। क्यों नहीं बच पाए हैं? क्योंकि उस टाइम में हमारा जो हेल्थ सिस्टम है ना पूरी तरह से चरमरा गया था। बिस्तर नहीं है, ऑक्सीजन सिलेंडर नहीं है, वेंटिलेटर की कमी है, मास्क नहीं है, दुनिया भर की कमियां सब एक साथ ही आ गई थी। हॉस्पिटल में आग लग जा रही है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हमको देखने को मिले थे। तो जब डिजास्टर आएगा तो फिर वो नहीं देखेगा कि कौन गरीब है कौन अमीर है, वो अपने साथ सबको लेकर के जाने वाला है। तो ये कोई गारंटी नहीं है कि ये जो खतरा है ना वो ख़त्म हो गया है। It is the responsibility of government to firewall its citizens against any such eventually by improving the healthcare system and reducing vulnerability. इसलिए पूरी की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी गवर्नमेंट की है कि वो अपने सिटीजन्स को सुरक्षित रहे रखे। ठीक है, इसके लिए उसको इम्प्रूव करना पड़ेगा हेल्थ केयर सिस्टम को। इसके अलावा हमें ज़रूरत है पॉलिटिकल लीडरशिप की।
इसमें हमें एडुकेट फंड प्रोवाइड करना पड़ेगा ताकि हम रीबिल्ड कर सकें हमारे पब्लिक हेल्थ केयर सरकारी अस्पतालों को, हम प्रमोट कर सकें वैज्ञानिक रिसर्च को एंड एक्सपांड हेल्थ सिक्योरिटी, और जो हेल्थ सिक्योरिटी है उसको हमें एक्सपांड करना पड़ेगा। इसके अलावा आपने एक सौ सत्तावन नर्सिंग स्कूल का कंस्ट्रक्शन किए हैं। Trying the impossible of eliminating a genetic disease is no answer to these serious structural problem. आप खाली नर्सिंग कॉलेज स्थापित करके जो सीरियस स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है उसको सॉल्व नहीं कर सकते हैं। इसके बाद वाली न्यूज़ हम देखने वाले हैं, दिल्ली हाई कोर्ट का एक वर्डिक्ट आया है। देखिए, यदि कोई एक्यूज्ड है, ठीक है, जो कि सेक्स वर्कर है, अब उसकी आप वर्जिनिटी टेस्ट करते हैं कि वास्तव में इसके साथ अपराध हुआ है कि नहीं हुआ, सेक्सुअल असाल्ट हुआ है कि नहीं हुआ है, इसकी आप जांच कर रहे हैं तो वे गैर संवैधानिक है, ऐसा वर्डिक्ट दिया गया है दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा। अब आप सोचिए, सी बी आई इतनी ज़्यादा आधुनिक, इतनी बड़ी संस्था है, वो उसने ऐसा काम करी है दो हज़ार आठ में, ठीक है। एक जो महिला है वो सेक्स वर्कर है, उसके साथ किसी ने सेक्सुअल असाल्ट किया है, अब उसकी जांच करने के लिए आप वर्जिनिटी टेस्ट कर रहे हैं, ये तो बिल्कुल गलत बात है और असंवैधानिक है, और आर्टिकल इक्कीस ऑफ the constitution है ना, उसको ये वायलेट करती है। लेकिन सी बी आई के जो ऑफिशियल हैं उन्होंने क्या कहा, उन्होंने ये कहा है कि उस टाइम में इस प्रकार का कोई भी ऑर्डर नहीं था जो कि इस बात को अनकॉन्स्टिट्यूशनल करे, ये कानून उस टाइम में नहीं मौजूद था, इसलिए ऐसा किया गया था। तो ये जो घटना है ना, ये है नवम पच्चीस नवंबर दो हज़ार आठ की। तो काफ़ी इम्पोर्टेंट डिसीजन है जो कि यहाँ पर दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा लिया गया है। इसके बाद की जो अगली महत्वपूर्ण खबर है वो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स से रिलेटेड है। तो ये क्या है, कंट्री को बेंचमार्क प्रोवाइड करने का काम करता है, ठीक है। ये नंबर देता है कि आपने अच्छा काम किया हो तो आपको इतने नंबर मिलेंगे, आपने अच्छा काम नहीं किया हो तो इतने नंबर मिलेंगे। किस मामले में? जेंडर गैप इंडेक्स, पूरे विश्व लेवल पर, ठीक है, गैप को जेंडर गैप को मेंटेन करने के लिए कौन देश कितना अच्छा काम कर रहा है, ठीक है। जैसे कि भारत में अब महिलाओं को भी आ, सेना में, अलग से रैंक वगैरह प्रोवाइड करने की बात करी जाती है, ठीक है, अलग से कमांड देने की बात करी जाती है। भारत में अब महिलाएं जो है पॉलिटी में पॉलिटिक्स में भी पार्टिसिपेट करने लगी हैं, ठीक है। इसके साथ साथ में आने वाले टाइम में ये भी हो सकता है कि हमारी जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है ना, कोई महिला ही बन जाए। तो ये जेंडर गैप को फुलफिल किया जा रहा है कुल कुल मिलाकर के भारत के द्वारा। तो जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है इसके बारे में आप समझने की कोशिश करिए। जेंडर पैरिटी, जेंडर इक्वालिटी के लिए आप कितना काम कर रहे हैं, इस हिसाब से आपको नंबर दिए जाते हैं। यहाँ पर चार बातें हैं विथ सब मैट्रिक्स, इसके अंदर भी कुछ मैट्रिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि आपकी इकोनॉमी में कितना महिलाओं का पार्टिसिपेशन है, कितनी आप उनको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, क्या पूरा प्रोडक्शन आप इंसान नहीं कर दे रहे हैं, ठीक है, पुरुष ही कर दे रहे हैं। दूसरी नंबर की बात यह है एजुकेशनल अटेनमेंट, एजुकेशन के मामले में लड़कियां कितनी पिछड़ी हुई हैं, कितनी उनकी आप वृद्धि कर पा रहे हैं। हेल्थ एंड सर्वाइवल को लेकर के और पॉलिटिकल एम्पावरमेंट को लेकर के ही ये नंबर दिए जाते हैं। कुल मिलाकर के चार इसमें मेन पिलर बनाए गए हैं। तो on each of four sub sub indices as well as on overall index, G G G G index provide score between zero and one, where one shows full gender parity and zero is completely imparity. यहाँ पर आपको नंबर दिए जाते हैं जीरो से लेकर के जीरो से लेकर के एक तक। एक का मतलब ये है आपने बढ़िया काम करे हैं, जीरो का मतलब ये है आपने कोई काम किया ही नहीं है। It is the longest standing index which tracks progress toward closing these gaps over the time since its inception in दो हज़ार छह। तो दो हज़ार छह में इसकी स्थापना की गई थी, दो हज़ार छह से इसने काम करना अपना चालू कर दिया है। हम न्यूज़ की तरफ चलते हैं और न्यूज़ को देख लेते हैं। तो चार सौ चौरासी जो कंपनीज है ना, इंक्लू इन, इनको इंक्लूड किया गया है ब्लूमबर्ग के जेंडर इक्वालिटी इंडेक्स में। ब्लूमबर्ग ने सिलेक्ट किया है चार सौ चौरासी कंपनीज को, किसके लिए? दो हज़ार तेईस के ब्लूमबर्ग जेंडर इक्वालिटी इंडेक्स के लिए। From a fray of over six hundred. A recognition of the progress they have made in promoting gender inclusion and in implementing diversity policies. Nine Indian companies have made it to this index. इसमें नौ इंडियन कंपनीज इस इंडेक्स में शामिल हुई हैं।
आपने जेंडर इंक्लूजन लाने के लिए कौन कौन से प्रयास किए हैं, इसके अलावा डाइवर्सी डाइवर्सिटी पॉलिसी के लिए आपने कितना इम्प्लीमेंटेशन के लिए काम किया है, ये सारी बातों को यहाँ पर उल्लेख किया जाता है। छह सौ प्लस जो है पार्टिसिपेटिंग कंपनीज हमको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। इन्होंने डिस्क्लोज किया है उनकी जेंडर रिलेटेड डेटा को through what is called gender reporting framework. इन कंपनियों ने अपनी जानकारी दी है किसके माध्यम से, जेंडर रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के माध्यम से। तो G E I participants are scored against five key pillar. तो जी ई आई के जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनको स्कोर प्रोवाइड किया जाता है पांच की पिलर के अंतर्गत। वो की पिलर कौन से हैं? Leadership and talent.